नमस्कार, Satya Khabar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। जानलेवा corona virus ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है। चीन में अब तक करीब सात सौ बाईस से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना वायरस चीन में न सिर्फ लोगों की जान ले रहा है, बल्कि अब इसका असर वहां के शहरों पर भी देखने को मिल रहा है। व्यस्त रहने वाले चीन के शहरों में भूतों का बसेरा हो गया है। जी हां, दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन के उन बड़े शहरों की हालत डरावनी हो गई है जो दुनिया के सबसे बिजी शहरों में से आते हैं। राजधानी बीजिंग में इक्के दुक्के लोग दिख रहे हैं, उनके मुंह पर मास्क लगा हुआ है और हाथ में सिर्फ सैनिटाइजर दिखता है। इक्कीस मिलियन की आबादी वाले इस शहर में दुर्लभ नजारा है, जहां आमतौर पर सैकड़ों हजारों लोग फोटो खींचते नजर आते थे, अब वो वीरान सा नजर आता है, एकदम भूतों का डेरा दिखता है। सड़क खाली है और पार्क इतने शांत हैं कि केवल पक्षियों की चहकने की आवाज सुनाई देती है। यह हाल सिर्फ बीजिंग का ही नहीं, बल्कि चीन का वित्तीय केंद्र शंघाई और दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले अन्य शहरों को भी कोरोना वायरस ने भूता शहरों में बदल कर रख दिया है। सरकार की तरफ से शहर के रहने वाले लोगों को कोरोना वायरस के कारण बाहर नहीं जाने के लिए कहा गया है। बीजिंग की सड़कों से बाहर निकलना खतरे से कम नहीं है, लेकिन कुछ लोग बाहर आने के लिए पर्याप्त बहादुर दिखाई देते हैं। बीजिंग के ही जिनशान पार्क में एक सुरक्षा गार्ड ने कहा कि बीमारी के अलावा दुर्लभ बर्फबारी के कारण भी सामान्य से एक तिहाई पर्यटकों की संख्या कम हो गई है। चीन में इस महामारी ने सात सौ बाईस से ज्यादा लोगों की जान ले ली है और अब तक बत्तीस हजार लोग इससे संक्रमित हैं। इस वायरस के चलते चीन की सरकार ने कई बड़े प्रतिबंध लागू करने की घोषणा की है। हालांकि ये सभी उपाय इसलिए किए गए हैं जिससे संक्रमण ना फैले या इस वायरस से संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में कोई अन्य व्यक्ति ना आने पाए। हालांकि इस वायरस का खतरा चीन के अलावा कई और देशों में भी देखने को मिल रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में भी कुछ लोगों के संक्रमित होने की खबरें आई हैं। हालांकि भारत में यह वायरस नहीं है, लेकिन चीन से आ रहे भारतीयों के जरिए इसके फैलने का डर बना हुआ है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Satya Khabar. अगर ये वीडियो आपने फेसबुक पर देखा है तो हमारे पेज को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अगर आपने यूट्यूब पर देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।
Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।